मौन यानी ये नहीं है कि अपना मुँह बंद कर लिया जाए। एक आयाम जो जीवन और मृत्यु से परे है, उसे निशब्द कहा जाता है। ये किया नहीं जा सकता। आप ये बन सकते हैं। तो आप जितने भी शब्द बोल रहे हैं, वही बातें 50 प्रतिशत कम शब्दों के साथ कहने की कोशिश करें। अचानक आप हर चीज के प्रति बेहद सचेत हो जाएँगे। हवा की अपनी ही आवाज है, पानी की भी और धरती की भी है और वाकई आकाश की भी है। सभी ग्रहों और नक्षत्रों की अपनी आवाजें हैं। दर्द की आवाज होती हैं, खुशी की आवाजें, दुख की आवाजें और आनंद की आवाजें होती हैं। हर चीज की एक ध्वनि होती है। इंसानी जीवन में ये बिल्कुल सच है। जीवन और मृत्यु दोनों की ध्वनियाँ होती हैं। यहाँ तक कि मौन की ध्वनियाँ होती हैं। तो ध्वनियों का जटिल मेल है। अलग-अलग ध्वनियों से अलग-अलग मंशाएँ, मजबूरी के और साथ ही बंधन के विभिन्न स्तर और उलझन की विभिन्न संभावनाएँ पैदा होती हैं। तो फिर कोई चुप रहना क्यों चुनता है? मौन जीवन को नकारने का तरीका नहीं है। मौन खुद को कुछ करने से रोकना भी नहीं है। मौन का संबंध मजबूरी से चेतनता की ओर बढ़ने से है। सभी ध्वनियाँ मजबूरी के अलग-अलग रूपों और आयामों का ही एक रूप हैं। जब कोई सचेतन होना चुनता है और मजबूर करने वाली चीजों से दूर होना चाहता है तो वो स्वाभाविक रूप से चुप रहना चुनता है।
Silence does not mean shutting your mouth silence, plugging your ears silence.
मौन यानी ये नहीं कि अपना मुँह या अपने कान बंद कर लिए जाएँ। आप मौन में गा सकते हैं, आप मौन में नाच सकते हैं, आप मौन में बोल भी सकते हैं, आप मौन में चिल्ला भी सकते हैं। कोशिश न करें। यानी ये नहीं कि जब सभी चुप हों तब चिल्लाना, वो मौन में चिल्लाना नहीं होता, क्योंकि ध्वनि सतह पर है, मौन बुनियाद है। सिर्फ सतह की ध्वनि पैदा करती है। देखिए, पानी सतह से टकराता है और आवाज आ रही है। गहराई में कोई आवाज नहीं होती। जीवन ऐसा ही है। सतह पर ध्वनियों का एक बहुत ही जटिल जाल है, ध्वनियों का चक्रव्यूह है, पर मूल में कोई ध्वनि नहीं है। अंग्रेजी भाषा में नो साउंड के लिए कोई शब्द नहीं है। हम इसे निशब्द कहते हैं। इसका अर्थ है ध्वनि बिल्कुल न होना, ध्वनि का पूर्ण अभाव। ध्वनि न हो तो प्रतिध्वनि भी नहीं होगी, प्रतिध्वनि नहीं होगी तो जीवन नहीं होगा, जीवन के नहीं होने से सृष्टि नहीं होगी, सृष्टि न होने का अर्थ है सृष्टा भी नहीं होगा। तो एक स्थान जो सृष्टि और सृष्टा से परे है, एक आयाम जो जीवन और मृत्यु से परे है, उसे निशब्द कहा जाता है।
ये किया नहीं जा सकता। आप ये बन सकते हैं। आमतौर पर ये बताने के लिए दो शब्दों का प्रयोग किया जाता है। एक है मौन, यानी आप चुप्पी का अभ्यास कर रहे हैं। आप चुप नहीं हैं। आप मुँह बंद करके चुप हो गए हैं। ये निशब्द नहीं है। मौन यानी चुप्पी का अभ्यास करना। अभ्यास करने का अर्थ है आप खुद वो नहीं हैं। क्या आप जीवन हैं या आप जीवन का अभ्यास कर रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ, आप जीवन हैं या जीवन का अभ्यास कर रहे हैं? अभ्यास? नहीं, आप जीवन हैं। शायद अभ्यास अच्छा नहीं है, पर आप जीवन हैं। इसी तरह मौन का अभ्यास करने और मौन होने में अंतर है। मौन का अभ्यास एक नियम की तरह शुरू होता है, पर धीरे धीरे मौन का अभ्यास करते हुए आप शायद मौन हो जाएँ। तीव्र गतिविधि में भी कोई चुप हो सकता है, पर हमेशा तीव्र गतिविधि करना संभव नहीं है। तीव्र गतिविधि के पल सिर्फ़ पल होते हैं, कोई भी उन्हें बनाए नहीं रख सकता। आप थक जाएँगे। अगर आप इसे बिना कुछ किए पा सकें, तभी ये टिकेगा। अगर सिर्फ़ तीव्र गतिविधि से ही ऐसा हो पाए तो ये कभी नहीं टिकेगा। गायन के बहुत तीव्र और आनंदमय क्षण में कोई व्यक्ति मौन बन सकता है या उसे चख सकता है, पर यह कब तक टिकेगा? आपका गला फट जाएगा और आपके पड़ोसी आपको पीटेंगे। संभव है। तो मौन होने या बन जाने की इस संभावना का एक अर्थ है
Becoming silent
स्थिर हो जाना, पूरी तरह से स्थिर हो जाना।
to become still, totally still.
स्थिरता कई तरीकों से पाई जा सकती है।
If you watch,
एक सांप भी स्थिर होता है, एक बाघ भी शिकार करते हुए स्थिर, चौकन्ना, पर बिल्कुल स्थिर।
but still.
ये स्थिरता के विभिन्न आयाम हैं जिनका काम जीवन चलाना है। अगर सांप हिलेगा डुलेगा तो मारा जाएगा। अगर शेर स्थिर नहीं रहेगा तो उसे भोजन कभी नहीं मिलेगा। ये जीवन चलाने की चीजें हैं। हमें जिंदा रहने के लिए कुछ करना जरूरी है। जब इंसान की नजर जिंदा रहने से परे की चीज पर पड़ती है, तभी वो स्थिरता के बारे में सोचेगा। तब वो समझेगा, खुद को देखकर वो अपनी मजबूरियों की जटिलता देखता है, तब समझता है कि इसका एक ही हल है, स्थिर होना। इस शरीर को और इस मन को स्थिर करने के लिए कुछ कोशिश जरूरी है।
Uh, take some effort.
अगर कोई बस आनंदित है तो वो स्थिर हो जाएगा, वरना उसे कदम दर कदम काम करना होगा इस शरीर को बिल्कुल स्थिर करने के लिए। ज्यादातर लोग एक ही जगह पर शरीर को रोक नहीं पाते, वे हमेशा हिलते डुलते रहते हैं।
All the time in movement. As it is said, a man is ill only because he does not know how to be still.
कहा जाता है कोई अस्वस्थ है बस इसलिए क्योंकि वो अस्थिर है, क्योंकि स्थिरता में आप सृष्टि से परे के आयाम से जुड़ जाते हैं। उसके संपर्क में आने पर बीमारी जैसा कुछ नहीं होता। मेरे यहाँ बैठ-बैठ अगर शरीर सड़कर गिर जाए तब भी बीमारी नहीं होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि असल में जब कोई बिल्कुल स्थिर हो जाता है तो वो शरीर को तभी थाम पाता है जब वो शरीर के तरीके जानता हो। तो मैं स्थिर क्यों हो जाऊं? क्या मैं अपना शरीर खो दूंगा? वैसे भी आप अपना शरीर खो देंगे। जब शरीर को खोने का समय आएगा, यदि आप इसे गरिमा से छोड़ना चाहते हैं तो आपको कम से कम थोड़ा स्थिर होना होगा।
अगर आप अपने शरीर को वैसे ही नीचे रखना चाहते हैं, जैसे इस कपड़े को नीचे रखना, उतने आराम से, उसी सुंदरता के साथ, तो आपको खुद में कुछ स्थिरता लानी होगी, वरना आपको और आपके शरीर को अलग करना होगा, जो एक बदसूरत चीज होगी। आपका शरीर से जबरदस्ती अलग किए जाना एक बदसूरत और दर्दनाक काम है। अगर आप इसे नीचे नहीं रख सकते तो आपके जीवन में कोई कृपा नहीं है। तो अगर आपको कृपा पानी है तो आपके जीवन में कम से कम कुछ स्थिरता जरूरी है। ऐसा तभी होगा जब आपके जीवन में कुछ मौन होगा। अगर अभी नहीं हो पा रहा तो कम से कम थोड़ा सा मौन का अभ्यास। एक घंटे में अगर आप अभी एक हजार पाँच सौ तिहत्तर शब्द बोल रहे हैं, कितने शब्द मां? आप एक मिनट में कितने शब्द बोलते हैं? एक हजार पाँच सौ तिहत्तर। वाकई इतने ज्यादा? मुझे लगा कि ये असंभव है। ठीक है, मुझे आप पर विश्वास है। तो आप जितने भी शब्द बोल रहे हैं, वही बातें पचास प्रतिशत कम शब्दों के साथ कहने की कोशिश करें।
So whatever number you're doing, see if you can articulate the same things that you're saying,
अचानक आप हर चीज के प्रति बेहद सचेत हो जाएँगे। फिलहाल मौखिक दस्त हो रहा है। एक हजार पाँच सौ तिहत्तर यानी दस्त, ठीक है? अब अगर आपको आधे शब्दों में वही बातें कहनी हो तो बहुत सचेत रहना होगा, वरना आप नहीं कह पाएँगे। बस कोशिश करके देखें। कल एक दिन, हुँ? एक घंटे में आमतौर पर आप जितने शब्द बोलते हैं उसे आधा कर दें। अपनी गतिविधियाँ कम न करें, वही बातें कहें, लेकिन आधे शब्दों में पूरी दुनिया कितनी अच्छी हो जाएगी। दुनिया अद्भुत हो जाएगी अगर कल हर कोई ऐसा करे तो। हुँ? कई शादियाँ भी बच जाएँगी।